जोड़ी क्या ही खास थी हमारी, उसे नचाना आता था, हमें नाचने का शौक था, उसे मचाना आता था, हमें मचने का शौक था। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल, स्वागत है आपका मेरे चैनल बॉलीवुड। बादशाह का ये गाना अब तक हर किसी ने सुन लिया होगा, लेकिन ध्यान बहुत कम लोगों ने दिया है। जी हाँ दोस्तों, sanak करके बादशाह का जो नया गाना रिलीज हुआ था उसमें उन्होंने भोलेनाथ का नाम यूज़ किया। ठीक है भैया, आप भोलेनाथ का नाम यूज़ कर रहे हो, अच्छी बात है, आप भक्त हो, आप उनको मानते हो, लेकिन उनके नाम के साथ में आप कुछ एक ऐसे शब्दों को जोड़ देते हैं जो कि लोगों की भावनाओं को आहत करते हैं। तो आप जब इस तरह के लिरिक्स को पढ़ते हो, जब उन चीज़ों को गाते हो, उन चीज़ों को बनाते हो, जब एक गाना बनता है तो उसकी प्रोसेस काफ़ी लंबी होती है। गाना रिकॉर्ड होता है, उसके ऊपर फिर वीडियो रिकॉर्ड होता है, बहुत सारी चीज़ें होती है। तो हम उस चीज़ को बार बार कम से कम दस बार सुन चुके होते हैं। लेकिन दस बार सुनने के बाद भी अगर आपको ये चीज़ समझ में नहीं आती है कि मैंने ये चीज़ यहाँ पर बोली है जिससे कि लोगों की भावनाएं आहत हो सकती है, तो शायद या तो फिर आप उस चीज़ को जानबूझकर डाल रहे हो, क्योंकि मार्केट में बहुत पहले से एक चीज़ चलती आ रही है, नेगेटिव पब्लिसिटी, जो कि एकदम से रातों रात हाइप क्रिएट कर देती है। उसके बाद लोग माफ़ी मांग लेते हैं और उसके बाद चीज़ें वापस से नॉर्मल हो जाती है, क्योंकि किसी भी चीज़ को, किसी भी कंट्रोवर्सी को लोग बहुत कम समय के लिए याद रखते हैं, लेकिन सामने वाले को तो उस चीज़ का फ़ायदा मिल चुका होता है। नेगेटिव पब्लिसिटी एक ऐसा टूल बन चुका है जिसके जरिए इंसान रातों रात फेमस हो सकता है। उसके बाद सिर्फ उसको एक माफ़ी मांगना होता है और सारी चीज़ें वापस से नॉर्मल धीरे धीरे पटरी पर आ जाती है, लोग धीरे धीरे बातों को भूल जाते हैं। तो चलिए अब हम भी जान लेते हैं कि बादशाह ने अपने गाने में भोलेनाथ को लेकर क्या कुछ कहा था और अब उन्होंने माफ़ी मांग ली, क्योंकि उनके खिलाफ कुछ जगहों पर एफआईआर भी दर्ज किए जा चुके हैं। इसके पहले दो दिन पहले उनको महाकाल मंदिर के प्रमुख पुजारी जी ने भी उनको चेतावनी दी थी कि भैया आप इस तरह के शब्दों को ना यूज करें, इस तरह से आप हिंदू धर्म की छवि को धूमिल करने की कोशिश कर रहे हैं। तो चलिए अब हम भी जान लेते हैं कि अपने माफीनामे में बादशाह ने क्या कुछ कहा है। बॉलीवुड के मशहूर रैपर बादशाह अक्सर अपने गानों को लेकर सुर्खियों में बने रहते हैं। हालांकि उनके गाने में इस्तेमाल किए गए शब्द अक्सर उन्हें मुसीबत में डाल देते हैं। इसी बीच बादशाह का नया गाना sanak लगातार विवादों में घिरा हुआ है। इस गाने के खिलाफ जमकर विरोध देखने को मिल रहा है। इस गाने को लेकर रैपर के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई जा चुकी है। बादशाह के खिलाफ ये शिकायत इंदौर के एमजी रोड पुलिस स्टेशन में करवाई गई है। यहाँ की एक संस्था ने बादशाह पर अपने गाने में भोलेनाथ शब्द का इस्तेमाल करके लोगों की भावनाओं को ठेस पहुंचाने का आरोप लगाया है। रैपर के गाने sanak में गाए गए बोलों पर लोग सवाल उठा रहे हैं। मामला इस कदर बढ़ गया है कि पुलिस स्टेशन के बाहर लोगों ने बादशाह के पुतले तक जला दिए हैं और उनके खिलाफ जमकर आवाज भी उठाई जा रही है। खैर, मामले को बढ़ता देख अब रैपर बादशाह का रिएक्शन भी सामने आ गया है। रैपर ने एक पोस्ट शेयर करते हुए माफी मांगी है। उन्होंने कहा है कि यह मेरे ध्यान में आया है कि मेरे हालिया रिलीज गाने sanak ने कुछ लोगों की भावनाओं को आहत किया है। मैं कभी भी स्वेच्छा या फिर अनजाने में किसी की भावनाओं को ठेस नहीं पहुंचाऊंगा। मेरे प्रशंसकों, मेरी कलात्मक कृतियों और संगीत रचनाओं को पूरी ईमानदारी और जुनून के साथ आप तक पहुंचाएं। बादशाह ने आगे लिखकर ये जानकारी दी है कि वह अपने हाल ही में रिलीज हुए गाने में कुछ अहम बदलाव करने जा रहे हैं। इस, इसके अलावा किसी की भावनाओं को ठेस ना पहुंचे, इसीलिए वह गाने को सोशल मीडिया से भी हटवाने का कदम उठाएंगे।
रैपर के मुताबिक बदलाव की प्रक्रिया में कुछ दिन लगते हैं और फिर सभी प्लेटफॉर्म पर बदलाव भी दिखाई देने लगेंगे। वहाँ सभी से इस प्रोसेस के दौरान धैर्य रखने का अनुरोध करते हैं। वहाँ विनम्रता पूर्वक उन लोगों से क्षमा मांगते हैं जिन्हें उन्होंने अनजाने में चोट पहुंचाई है। तो दोस्तों फिलहाल तो बादशाह ने अपने तरफ से एक अच्छा कदम उठाते हुए सभी से माफ़ी मांग ली, तो उनके इस कदम की मैं सराहना करूंगा। लेकिन यार देखो, माइंड में कहीं ना कहीं एक बात क्लिक कर जाती है कि जब आप इतने समझदार हो कि बाद में आपको ये चीज़ समझ में आ सकती है, तो कहीं ना कहीं पहले जब इसी चीज़ को आप दस बार सुनते हो, मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो मेरे हाथ बहुत सारी गलतियाँ हो जाती है भाई, मैं रिटेक भी लेता हूँ, लेकिन जब मैं इस वीडियो को एडिट करता हूँ तब मैं उस टाइम पर यह ध्यान रखता हूँ कि मैंने कहीं इस वीडियो में कुछ इस तरह के शब्द तो ना बोले हैं जो कि किसी को किसी तरह से ठेस पहुंचा सके, या फिर वो मेरे लिए गलत साबित हो सकते हैं, या फिर मैं उन शब्दों की वजह से मुसीबत में पड़ सकता हूं, तो मैं उन शब्दों को एक छोटा सा कट डालकर निकाल देता हूं। उसमें ज़्यादा कुछ मेहनत नहीं लगती है, मुझे समझ में आ जाता है। तो शायद बादशाह को भी ये चीज़ पहले समझ में आ चुकी हो, मैं उन पर किसी तरह का आरोप नहीं लगा रहा हूं, लेकिन आना एक स्वाभाविक सी बात है। तो दोस्तों आपकी क्या है राय, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। क्या आपको भी लगता है कि ये नेगेटिव पब्लिसिटी वाला टूल जमकर काम कर रहा है? कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से कर दीजिए और इसी तरह की खबरों के लिए बने रहिए मेरे चैनल के साथ।